नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका exam warrior के online study platform पर आज की वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ कि हिमाचल परदेश की documentation विविन डिस्टिक में कब होगी और बहुत से doubt आ रहे थे बच्चों की सर जो backward area या backward पंचायत का certificate होता है और जो landless certificate होता है उसे कैसे बनाया जाता है सब स्वालों के जबाब मैं आपको इस वीडियो में दे दूँगा सबसे पहले बात करते हैं जिन डिस्टिक की यहाँ पर documentation की date आ चुकी है अब देखिए कुछ एक डिस्टिक ऐसी है जिनकी officially notification नहीं आई है लेकिन बच्चों को message जरूर आये है अब जैसे आप देख सकते हो सबसे पहले लाहो लांस पीती का हमें पता लगा था कि documentation की date कब आएगी फिर हमारे पास यहाँ पर चार और डिस्टिक आती है यहाँ आप देख सकते हो हमीरपूर, मंडी, बिलासफुर, कुलू इसकी वीडियो में कल बना चुका था एक और नई डिस्टिक यहाँ पर है जो कि है उन्ना डिस्टिक यहाँ पर आप देख सकते हो उन्ना की डेट यहाँ पर दी गई है यहाँ पर देखो एट उन्ना पुलिस ग्राउंड तो यह आपकी डेट जो है वो है 23-4-2022 की और यहाँ पर 9 बज़े ने बुलाया गया है तो इसी परकार से आपने अपने जो लिंक्ट मुबाइल नंबर है जिस पर आपको एडमिट कार्ड का मैसेज पहले भी आया था आपने उसी पर चेक करते रहना है आपको मैसेज आ जाएगा आ जाएगा तो आप बात करते हैं कि बागी डिस्टिक की कब होगी तो जैसे ही हम याँ देख रहे हैं सभी डिस्टिक की काफी जल्दी हो रही है तो में मन्थ के अंदर भी आप सभी की documentation हो जाएगी या आप मान कर चलिए हो सकता है में या फिर में के अगले महीने आपका यहाँ पर documentation जरूर हो जाएगी तो main आप यहीं मान कर चलिए कि में मंत में ही आपके documentation होगी तो जो-जो document आपको बनाने है बना लीजी आप बात करते हैं बच्चों के doubt के कि backward area या backward पंचायत जो होता है उसका certificate कैसे बना जाता है देखिए आपने अपने पंचायत जाना है पंचायत आपने पंचायत सेकरेटरी से आपने पूछना है कि हमने backward area या फिर backward पंचायत का हमने certificate बनाना है वो आपको पूरा procedure बता देते हैं दूसरी बात करते हैं landless का certificate बहुत चाप बच्चों को मैंने reply भी किया था लेकिन जिन बच्चों का reply मैं नहीं कर पाया उनको मैं यहां बता देता हूँ जो landless का certificate होता है सबसे पहले आपको जाना होता है पटवारी के पास जो आपके area के पटवारी होते हैं बहां आप जाईए उनसे कहिए कि हमने landless का certificate बनाना है और आपकी भूमी एक hectare से कम होनी चाहिए फिर आपकी भूमी जब कम होती है तो बहां से एक परचा दिया जाता है कुछ एक लिखा जाता है information जिसमें यह लिखा जाता है कि आपके पास एक hectare से कम भूमी है फिर आपने जाना है cyber cafe पहले पहले तैसिलदार के office में जाना पड़ता था लेकिन अब यह काम सारे online हो जाते हैं हाँ अगर आपके दो दिन से जादा लगते हैं तो आपने तैसिलदार office जाना है बहां पर आपके documents आपने बोलना है कि हमने landless का बन hope यह update आपको समझ आ चुके होंगे और जिन बच्चों को अभी तक यह पता नहीं है कि उनकी documentation कब होगी देखिए आपकी में मंत के अंदर ही आपके documentation होगी यह हो सकता है आपकी June में आ जाये हैं तो आपको message आ जायेगा क्योंकि उनना डिस्टी के आपने देखा होगा official notification न ना आए और अगर ऐसा हो भी जाता है क्योंकि ऐसा होता तो नहीं है लेकिन अगर गलती से कभी एक वच्चे एक साथ ऐसा हो जाये तो आप अपने पुलिस दिख्चक के कारिया ले जा सकते हो क्योंकि आपके दोस्तों के आपको पता होगा documentation कब होगी तो आप उनसे पता कर और या आपके documentation से related की कब आप के होंगे तो मिलते हैं आपसे next update में